नमस्कार स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल जहां पर आपको जारखन टेट, सीटेट, टीजीटी और बीजीटी की तयारी सोसल साइन्स सबजेक्ट एंसीयाटी के आधार पर कराए जाती है और जैसा कि आप जानते हैं जारखन में कई सारी फेकेंसी आनी वाली ह और कुछ आ भी चुकी है और पचीस अगत से आपके प्लस्टू की जो ओर्लाइन फॉर्म है वो फिलप होने वाला है आप इसे जरूर भड़े और अपने तयारी को भी मजबूत करें देखिए किसी भी एक्जाम की आप तयारी करें सबसे पहले आप NCRT को जरूर पड़े अपने जो आपका जो सब्जेक्ट है उसके पुस्तक को आप जरूर पड़े उससे क्या होता है कि आपका जो वेस है वो मजबूत हो जाता है जो कौंसेप्ट के वो खिलियर हो जाता है और खार स्थोर से सिच्छकवाली में तो यही से आपके भर-भर के कुविस्चन आते ह है तो इसके लिए आप उस तक भी खरी ले तो काफी अच्छा रहेगा और अपने हाथों से ही नोट्स पना ले और अगर आपने इसा नहीं किया है तो आप हमारे चैनल के प्रेलिस्ट में जाकर जरूर देखे क्योंकि मैंने वापर 6-8 के सोसल साइंस को कम्प्रीट करा दि लगे तो चलिन हम आगे बखते हैं तो यह जो चेप्टर है व PROFESSOR&YE कच्छा 7 का ये तीसरा चैप्टर है जिसका नाम है दिल्लीidän के सुलता और इस चैप्टर पर आज आपका फॉर्सट पार्त है इस चैप्टर का फॉर्सट पार्त है फॉर्स्ट विर्यू है चलिये हम आगे बड़ते हैं तो देखिए सबसे पहले तो मुख्य बिंदु है वो है दिल्ली के सुल्तार है तो पहला प्रोंट दिल्ली के बारे में है और ये जो सहर है वो बारवी सताबदी में बनता है ये जो दिल्ली सहर है मतपुन शहर ये बारवी सताबदी में बना और तो मर आप जानते हैं, कर सकते हैं कि 12 से 1165 इसका अरम होता है, और जो चोहानों के राजपाल, चोहानों के जो राज़िकाल होता है, उसके काल में ही दिली वानीजी का महतपून किंद्रवना, चोहानों को आप जानते हैं 1165 से 1192 तक इनका कारिकाल रहता है, राजिकाल रहता है, क्योंकि हमने पिछले चप्रटर 2 में जाना, 1192 में प्रिथिवराज चोहान तिर्तिय हार जाता है गोरी से, तो इस तरह से बारवी शताबदी में दिल्ली जो है वो महतपूर्ण बन जाता ह और आगे हम जानते हैं कि किस तरह से इन पर सुल्तानों ने राजिकिया, तो नेक्स्ट है फार्सी, तो देखिए सुल्तानों के सासनकाल में, सुल्तानों के सासनकाल में प्रशाशन की भार्षा वो फार्सी थी, देखिए ये हमेशा पूछा जाता है, सीटेट में भी आया था कि सुल्तानों की प्रशाशनिक भार्षा क्या थी मुगलों की प्रशाशनिक भार्षा क्या थी तो यहाँ पर आपको दिया गया है कि जो सुल्तानों के सासनकाल में सुल्तानों की जो सासनकाल था वहां में प्रशाशन की भार्षा फार्षी रहती है नेक्स्ट है तारीक, तारीक एतियास का एक वचन है और त्वारीक का मतलब होता है बहुँ वचन नेक्स्ट है तेरवी सताब्दी के तिहासकार तो देखे ये भी फुष्टा है कि चोदवी सताब्दी के तिहासकार कौन है मिनाज ये सिराज किस सताब्दी के किस सताब्दी के किस सताब्दी के तिहासकार रहते है तो आप याद रखे मैं हर सताब्दी के तिहासकारों के ना और मिनास सिराज ये दो तेरवी शदी के पिहास कार रहते हैं दो नहीं इसे ज़ादा भी है लेकिने इस चप्टर में आपको इन दो के ही नाम दिये गए चलिए हम आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट देखिए रजिया के बारे में दिया गया है तो ये आप जानते हैं इल्तुत्मिष की बेटी रती है और दिल्ली को राजधानी बनाने वाला ये फर्स्ट शाजक रता है इल्तुत्मिष रता है डिल्ली को राजधानी बनाने वाला पहला शाजक रता है दिल्ली शुल्तान में से और इसकी बेटी रहती है रजिया इसका जो कारिकाल रहता है 1236 से 40 और रजिया की आलोचना मिनाजे सिराज ने किया है और इसे बेटी कोट गवर्नर भी करते हैं आप इसे जरूर याद रखे नेक्स्ट है रूतरमा देवी तो आंध्र प्रदेश के वारंगल वारंगल छेतर में इनका राज रहता है 1262 काल इनका जो है काल दिया गया है समयकाल सासनकाल कि वो है 1262 से 1289 और इहों ने रूद्रमा देवी ने पूरुस होने का भ्रह्म पैदा किया था तो इसका एंसर है रूद्रमा देवी नेक्स्ट है राने दिद्धा तो ये कस्मीर की शार्षिका रहती है 980 से 1030 और दीदी का यहां पर दिया गया है बड़ी बहन इसका मतलब होता है नेक्स्ट है गेरिशन सहर तो इसका मतलब क्या होता ये पूर्षता है गेरिशन सहर क्या होता है तो किले बंदी जो बशाव है जहां सेनिक रहते थे उसे गेरिसन सहर कहा गया मतलब किले बंदी करके रखा गया था और जहां पर सेनिक रहते थे मतलब आम जनता नहीं रहते थी तो उसे गेरिसन सहर कहा गया है नेक्स्ट भीतरी प्रदेश, तो देखे किसी सहर या बंदरगाह के पास के जो इलाकी होते हैं, जो उस सहर के लिए वस्तु और शेवाओ की पूर्ती करें, तो उसे भीतरी प्रदेश कहा गया है, मतलब आप कर सकते हैं कि सहर या बंदरगाह के आसपास के जो इलाके हैं, जो आपको रशत पानी है ना, खाना पानी एगरा, सहर के लिए जो वस्तु है, उसे वो पूर्ती कराते हैं, तो इसे भीतरी प्रदेश कहा गया है, गेरिशनों, तो आप अगर गेरिशन सहर समझ जाएंगे, तो इसे भी समझ जाएंगे, इसका मतलब होता है, रच्छक सैनिकों की तुकडिया, तो गेरिशन का मतलब होता है, जा पर सैनिक रहते थे, किले बंदी आप समझ सकते हैं, और गेरिशनों का मतलब होता है, तो इसका जो कारिकाल है पर जान लेते हैं इसने कब से कब तक शाषन किया तो 1296 से 1360 यह हमें सब पूछता है कभी अलावदिन का काल पूछ लेगा कभी रजिया का कभी दोतमिस का अकबर बाबर किसी गाभी यह समय का इक्साम में आपको आजाते हैं तो इसका जो अलावदि इसने सबसे पहले देली से गुजरात को 1299 में रंथर्म भोर को इसने 301 में जीता चीते और को 303 में वारंगल को इसने 1311 और तंजाबुर को इसने फिर से 1311 में ही जीत हासिल किया था तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं और नेक्स्ट पार्ट में हम इसी के सेकेंड पार्ट को और भी काफी सारी जानकारी के साथ आगे बढ़ेंगे तब तक के लिए धन्यवाद